बिहार के मुजफ्फरपुर हाजीपुर फोरलेन पर फकुली चौक के समीप से जाली नोट के साथ चार तस्करों को गिरफ्तार किया गया है। उक्त कार्रवाई फकुली पुलिस ने की है। चारों तस्कर दो बाइक पर सवार थे। तस्करों में वैशाली के रहमत अली, रिजवान, मनोज कुमार और कुढ़नी के नंद किशोर सिंह हैं। मुख्य सरगना मनोज कुमार और मोहम्मद रिजवान के पास से एक हजार रुपए के नकली नोट मिले हैं। कुल इक्कीस सौ रुपए बरामद किए गए हैं। सभी जाली नोट हाई क्वालिटी के हैं। जानकारी के अनुसार इनके पास से थैला बरामद किया गया है। थैले की तलाशी लेने पर उसमें से जाली नोट बरामद किए गए हैं। थैले में एक सौ रुपए का ग्यारह नोट, पचास रुपए का इक्कीस नोट रखा हुआ था, जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया है। चारों तस्करों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सख्ती से पूछताछ के बाद उन्होंने बताया कि वो नोटों की गड्डी में ऊपर और नीचे नकली नोट रख देते थे और बीच में सादा कागज रखते थे। ऐसे में आमतौर पर किसी को शक नहीं होता था। वहीं तस्करों ने बताया कि इस गिरोह में और भी लोग शामिल हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। मामले में डीएसपी पश्चिमी अभिषेक आनंद ने बताया कि नोट के तस्करों को पकड़ने के लिए टीम एक सप्ताह से रेकी कर रही थी। टीम को सूचना मिली कि चार तस्कर फकुली पहुंचेंगे। इसके बाद टीम इंतजार करने लगी। मनोज अपने साथी के साथ ढाई घंटे देरी से पहुंचा। बाइक पर सवार मनोज के साथी के साथ पहुंचते टीम ने दबोच लिया। इसके बाद रुपए की डिलीवरी लेने आने वाले अन्य तस्करों को पकड़ने के लिए टीम अलर्ट हो गई। मनोज के साथ टीम के सदस्य भी खड़े हो गए। दूसरी बाइक से पहुंचे मोहम्मद रिजवान और उसके साथी को भी टीम ने दबोच लिया। बताया गया है कि सैंपल लेकर मनोज पहुंचा था। पुलिस के अनुसार मनोज ने बताया कि वह नेपाल से नकली नोट की खेप लाता है। इसे मुजफ्फरपुर, वैशाली, मोतिहारी, शिवहर, दरभंगा आदि जगहों पर खपाता है। पचास फीसदी पर वह नकली नोट का धंधा करता है। वह पूर्व में भी फकुली पहुंचकर कई बार नकली नोट खपा चुका है। इसी साल अप्रैल में नकली नोट के साथ फकुली में ही धराए तस्कर छत्तीसगढ़ के रायगढ़ निवासी विशंभर प्रसाद ने मनोज के नाम और मोबाइल की जानकारी मिलिट्री इंटेलिजेंस लखनऊ को दी थी। मनोज ने नकली नोट खरीदने वाले कुढ़नी, लालगंज, वैशाली के कई धंधेबाजी का नाम भी जानकारी दी है।
दरअसल कल फकुली ओपी अंतर्गत जो कि कुढ़नी थाना में पड़ता है उसके अंतर्गत जो फकुली थाना है उसको गुप्त सूचना मिली कि आ, कुछ लोग जो है वो जाली जाली नोट का एक्सचेंज करेंगे या लेके गुजरेंगे। त्वरित कार्रवाई करते हुए अपने सी वरीय अधिकारी को इन्फॉर्म की, किया फकुली थाना ने और उसके बाद इन लोगों ने चेकिंग लगाई और उस दौरान वहाँ पे दो बाइक जिसपे कि चार लोग सवार थे उनको आपस में कुछ नोटों कुछ बैग का आदान प्रदान करते देखा गया। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए उनको पकड़ने की कोशिश की और अंत में उनको बल के साथ पकड़ लिया गया। जब उनसे पकड़ने के बाद उनसे पूछताछ की गई और उनकी तलाशी ली गई तो तलाशी के दौरान उनके पास से कुछ नकली नोट मिले और कुछ नकली नोट मिले और सिम मोबाइल मिला और उसके साथ दो एटीएम कार्ड मिले। इसके अलावा और ये दो बाइक मिला, एक टीवीएस का बाइक है और एक पल्सर का बाइक है। उसके बाद उनसे जब पूछताछ की गई तो पता चला कि उसमें से जो चार में से एक अपराधी है, वो अपराधी पहले भी एक केस में, फकली के ही केस में, नकली नोट के ही केस में वांटेड था और एक दूसरे अपराधी का भी आर्म्स एक्ट में इतिहास है, पुराना इतिहास है। तो दो लोग इसमें आपराधिक इतिहास वाले थे और दो नए लोग थे। ये चारों लोग संभवतः आपस में बात करके कहीं इस नकली नोट को पहुंचाने वाले थे और इसी दौरान पुलिस के द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए और एक अच्छा उद्भेदन किया गया।
नकली नोट सर कहाँ से लाते थे?
तो नोट कहाँ से लाया जा
इन लोगों ने अभी तक जितना हम लोगों ने अभी तक पूछताछ किया है, उसमें इनिशियल पूछताछ में आ रहा है कि ये नकली नोट नेपाल साइड से कहीं से उस रूट से लाते हैं और इस इस ट्रांजैक्शन का एक खास बात है जो कल पकड़ा है, उसमें है कि ये लोग जो नकली नोट रखते हैं उसके बंडल में ऊपर में कुछ नकली नोट रखते हैं और नीचे में सेम साइज़ का और बड़ी बड़ी तरीनता से सरियाया हुआ कुछ सेम ब्लैंक पेपर रखते हैं, उसके ऊपर ये कुछ नकली नोट रखते हैं, फिर पेपर रखते हैं, नकली नोट रखते हैं रखते हैं, जिससे लगता है जैसे ये पूरा एक गड्डी जो है वो नोटों का है। तो ये भी एक नया इनका मोडस ऑपरेंडी इसमें था कि नकली नोट में भी इन्होंने कुछ नोट गायब करके वहाँ पे खाली शीट रखा था। और ये जो टोटल नकली नोट पकड़ा है वो है सौ के ग्यारह नोट और पचास के इक्कीस नकली नोट पकड़ा है। इसके अलावा इनके पास से पाँच एंड्रॉयड फ़ोन, चार एंड्रॉयड फ़ोन और पाँच कीपैड वाला मोबाइल फ़ोन पकड़ा है और दो एटीएम इनके द्वारा इनसे पकड़ाया गया। अब इनसे और पूछताछ की जा रही है जिससे हम हमें पता चल सके कि इसमें अगर और भी कोई लोग संलिप्त हैं तो और इनके फ़ोन जो हमें मिले हैं उसके नंबर से हम लोग और भी इसमें अगर कुछ लोग इन्वॉल्व होंगे तो उसको जल्द से जल्द हम लोग उसको अभी तक तो इतना इन्होंने नहीं बताया इस तरह का कुछ बात, लेकिन ये ज़रूर है कि इनका साठगांठ हर जगह थोड़ा बहुत है, जिसके कारण ये नेटवर्क जो है कि दूर दूर तक हम वहाँ से नेपाल से यहाँ तक ये लोग इसको ला पाते हैं, तो वो हम लोग अभी उसको उस पर जाँच
बैंक वगैरह जाते थे क्या ये लोग?
ये
कर रहे हैं।
और भी कई जिलों में
पैसा
खपाते कैसे थे?
इनका सिंडिकेट फैला हुआ है।
अब देखिए इस केस में जो है इसमें जो जो लोग पकड़ाए हैं वो कुछ वैशाली के हैं और कुछ हमारे मुजफ्फरपुर के हैं, तो ये संभवतः ये डिनाई नहीं किया जाता है कि इनकी साठगांठ और भी अलग अगल के बगल के ज़िलों से हो।
कैसे ही बंडल को कै- कैसे इसमें किन कामों में इस्तेमाल करते थे?
अब अब इनका जितना अभी अब तक हमने पूछताछ किया उसमें यही है कि ये लोग नकली नोट का बंडल बनाते हैं, या तो उसमें पूरा का पूरा नकली नोट रखते हैं या फिर कुछ खाली शीट एकदम सेम नोट के शेप का उसी तरह के कागज़ का बनाते हैं। और ये लोग जो है संभवतः एक्सचेंज करते हैं, जितने का जितना पैसे का वैल्यू है उससे आधे पैसे में ये लोग उतने नोट को दे देते होंगे, क्योंकि ये तो नकली नोट रहता है। तो ये इनका एक मोडस ऑपरेंडी हम लोग को अभी पता चला है और इसमें और भी कुछ चीज़ें हैं तो उस पर हम लोग जाँच कर रहे हैं।
पुरा पुराने कांडों में कितने लोग जेल गए थे?
इसमें से चार में से दो लोग, एक एक क्या नाम, एक रहमत अली और दूसरा मनोज कुमार है। इन दो, ये दोनों पहले भी, मनोज कुमार को पुलिस पहले भी खोज रही थी। फकली थाना अंतर्गत एक सौ सत्तर तेईस एक केस हुआ था, यही नकली नोट वाला केस था जिसमें हमने त्वरित कार्रवाई करके एक लोग को पकड़ा था। इसमें लगभग चालीस हज़ार के आसपास का नकली नोट हमें मिला था और ये उस केस में नामजद अभियुक्त थे जिनको, जिनकी पुलिस को तलाश थी। इस बार फिर ये नकली नोट के ट्रांजैक्शन में ही पकड़ा गए हैं और इनके साथ जो एक और हैं उन पे 307 और आर्म्स एक्ट का 2012 का केस है। तो ये दोनों का आपराधिक इतिहास भी है और संभवतः इसमें हमें कुछ और भी पता चलेगा, उस पर हम लोग काम करेंगे।